हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है onlystudy पर। आज हम पढ़ने वाले हैं Paramedical के लिए जो इंग्लिश का टेस्ट चल रहा है या सेट कह सकते हैं आप, तो सेट नंबर 8 हम पढ़ रहे, पढ़ेंगे आज। 7 सेट हो चुका है, नहीं देखे लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो 8 नंबर में आज हम पढ़ने वाले हैं सेम ये क्वेश्चन previous year पर बेस्ड है। अब देखिए उसमें आपका पैसेज भी पूछता है, मैं पैसेज छांट कर दिया हूँ, ठीक है। पैसेज के लिए अलग से मैं वीडियो लाऊंगा कि कैसे चूज करना है आपको आंसर। तो चलिए शुरू करते हैं। दूसरे नंबर में क्या, चूज द करेक्ट वर्ड, मतलब करेक्ट आपको चूज करना है। तीन को गलती है, एगो सही है। अब मेडिसिन दिया है और आप लोग को मेडिकल का ही तैयारी कर रहे हैं, अब मेडिसिन का ही मीनिंग नहीं पता होगा तो ये तो बहुत गलत बात होगा। तो बताइए, तो ये मुझे कमेंट करके बताइए आप, ये क्वेश्चन मैं छोड़ दे रहा हूँ, मुझे कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि तैयारी कर रहे हैं मेडिकल का और मेडिसिन का ही स्पेलिंग नहीं याद होगा तो कैसे काम चलेगा। तो मुझे कमेंट करके जो बताएगा उसको अगले वीडियो में उसका मैं नाम लूँगा कि हाँ ये बच्चा ने कमेंट किया है। तो ये होमवर्क हुआ आपका डब्ल्यू एच, इसको मैं शुरू में ही पहले कटिंग करके डाल दूंगा, बहुत लड़का नहीं देखता है अंत तक, तो इसीलिए। तो ये रहा आपका होमवर्क। पहला क्वेश्चन पढ़िए क्या है, they worked hard let's they dash in the examination. तो क्या होगा, फर्स्ट आप देखिए कि फर्स्ट वाला जो है लेट, लेट्स के पहले वाला क्या है, पास्ट में, पास्ट इंडेफिनिट में है, लेकिन ये कंजक्शन से जुड़ा होता तो इसके बाद वाला जो है वो आपका पास्ट परफेक्ट में जाता, लेकिन ये लेट से जुड़ा है तो इसके बाद वाला जो आएगा सिचुएशन अनुसार क्या कह रहा है इसका हिंदी के अनुसार यहाँ पर ये फ्यूचर में जाएगा, ठीक। दे वर्कड हार्ड, वो बहुत मेहनत कर रहा है, सो वो एग्जाम में मेहनत करेगा तो मतलब दे वर्क हार्ड, वो अगर वह मेहनत करेगा नहीं तो वह they will fail the fail in the examination, मतलब अगर वो मेहनत नहीं करेगा तो एग्जाम में फेल हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। तो they worked hard let's they will fail in the examination, वह लेट्स जो है ना यह निगेटिव शब्द है, ठीक है। लेट्स हुआ, अनटिल हुआ, ये सब निगेटिव शब्द है, खुद ये निगेटिव हमको देते हैं, उसका भाव हिंदी में आएगा। तो क्या हुआ कि वह मेहनत, वे दे से वे हो जाएगा, वे मेहनत न करेगा नहीं तो वे एग्जाम में फेल हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा। चलिए दो नंबर क्या है, फॉर द एडजेक्टिव यहाँ पर चूज करना है, एडवाइस है। अब एडवाइस का हिंदी जानते होंगे आप, सलाह होता है, लेकिन यह हिंदी से मतलब नहीं है, यहाँ इसको क्या बनाना है आपको, एडजेक्टिव बनाना है। अब एडजेक्टिव बनाने के लिए क्या कर सकते हैं, जितना भी मैं एडजेक्टिव वाला दे रहा हूँ, एडजेक्टिव का आता है, बुक में आप पढ़ रहे होंगे तो उसमें दिया होगा, उसको पढ़ लीजिएगा ध्यान से, जो थोड़ा अलग हट के होगा उसे याद करिएगा। तो एडवाइस का हिंदी होता है सलाह, लेकिन इसका एडजेक्टिव बनाइएगा तो ये बन जाएगा एडवाइजेबल, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, क्या बन जाएगा? एडवाइजेबल। इसका मतलब होता है सलाहकार। ठीक है, इसका क्या हुआ? सलाह। तो इसका समझ गए एडजेक्टिव कैसे बनेगा। चलिए देखिए, मैं कहना चाहता हूँ अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, ठीक है, और शेयर ज़रूर करिए अपने दोस्तों के पास। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए तो तीन नंबर पढ़ते हैं हम। तीन नंबर क्या है? गिव द प्लूरल आपको बनाना है। एनालाइज, अब एनालाइज का क्या बनाना है आपको? प्लूरल। और प्लूरल बनाने के लिए आप पढ़े होंगे कि नाउन के अंत में जब भी आई एस जुड़ा हो, अंत में अगर है आई एस, तो उसको प्लूरल बनाने के लिए क्या करते हैं? आई को ई बना दीजिए, ई एस कर दीजिए, मतलब आई को ई कर दीजिए, बाकी वैसे के वैसे रख दीजिए। तो क्या आपको इसमें कौन सा दिख रहा है उस तरह से ध्यान से देखिएगा तो कौन दिखेगा? ऑप्शन नंबर दो, ठीक है। एनालाइज, एनालाइज का हिंदी क्या होता है आपका? विश्लेषण करना होता है ना, एनालाइज करा किया जा रहा है आपके क्वेश्चंस को, मतलब विश्लेषण किया जा रहा है। तो हिंदी में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, प्लूरल बन गया तो, लेकिन प्लूरल कैसे बनेगा? तो एनालाइज को, एनालाइज क्या करना है, सिर्फ आई ई आई एस लास्ट में हो अगर, और उसको प्लूरल बनाने के बोले तो आई को सिर्फ ई कर दीजिए, बाकी जगह है उनका लिख दीजिए, तो बन जाएगा आपका प्लूरल, ठीक है। चलिए चार नंबर देखते हैं क्या बनाना है आपको। नरेशन कह रहा है, इनडायरेक्ट है ना, तो he said to them don't make a noise, माने वो उससे कहा हाला मत करो। तो कैसे बनाइएगा इसका इनडायरेक्ट? तो ही टोल्ड, ही टोल्ड नहीं, टोल्ड नहीं आएगा यहाँ पर, पास्ट में ही जाएगा। तो ही आस्क्ड, अब टोल्ड तो तीन को लाइनें से है, अब पार्ट से आ गया, इसका मतलब ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। ऑप्शन छांटना भी सीखिएगा ना तो आसानी से कर लीजिएगा। हालांकि नरेशन उतना हार्ड नहीं है, सारे रूल्स को एक बार देख लीजिएगा एग्जाम से पहले। एक नहीं, एक क्वेश्चन फिक्स है आपका नरेशन ऑफ वॉइस, इस बात को गांठ बांध लीजिएगा। तो क्या हो जाएगा, he asked them not to make a noise, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए पाँच नंबर वॉइस बनाते हैं। I know him, मतलब मैं उसे जानता हूँ। तो वॉइस कैसे बनाएगा, जो ऑब्जेक्ट होता है उसको सब्जेक्ट बनाते हैं। तो ही का, हिम का क्या हो जाएगा, ही। अब ही, अब नो भाई तो ये प्रेजेंट में है, प्रेजेंट में है तो क्या बनाइएगा, इसमें टेंस नहीं चेंज होता है, तो प्रेजेंट है तो प्रेजेंट में रखिएगा। तो ही इज, ही क्या लेगा, प्रेजेंट में अगर रखते हैं तो इज लेगा। नॉन टू मी, ठीक है, option number D, known to me, ये ध्यान रखिएगा। और नरेशन बनाते समय बाई लगता है, बाई उसके बाद सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाकर लिख दिया जाता है, लेकिन नॉन जो है ना, नॉन नो, नो वर्ब प्रीपोजिशन टू लेता है, इसीलिए बाई नहीं लगेगा, यहाँ पर टू लगेगा। इस बात को ध्यान रखिएगा। जहाँ भी नो आया, नॉन आया, नो नॉन ए नो का आपका वर्ब टू रूप है नॉन, तो नॉन नो के साथ टू प्रीपोजिशन लगता है। इस बात को फिक्स प्रीपोजिशन है, ध्यान रखिएगा। ऑब्जेक्टिव में भी फिलिंग द ब्लैंक्स में भी दे सकता है आपको, he is known dash me, तो क्या भरिएगा टू। चलिए ये फिक्स प्रीपोजिशन है तो उसको ध्यान में रखिएगा। चलिए छः नंबर क्या कर रहा है, fill in the blanks with suitable conjunction. अब देखिए यह सूटेबल कंजक्शन है, कंजक्शन में फिक्स फिक्स है, जैसे कि आपका नॉट ओनली आ जाएगा, नॉट ओनली अंदर कुछ रहेगा सेंटेंस, उसके बाद बट ऑल्सो, इस तरह से नो सुनर देन लेता है। अब देन कौन वाला लेता है, तो टी एच ए एन वाला लेता है। गलती करने के लिए आपको ई एन वाला दे देगा, टी एच ई एन, लेकिन वो नहीं लेगा, तो नो सुनर देन ये होगा। तो ऑप्शन नंबर आप देख सकते हैं डी। यहाँ आँख मूंद कर इसको ध्यान रखिएगा, कंजक्शन में इस तरह से होता है, कंजक्शन में इस तरह से एज आपको दे देगा, as ditto ditto as, as so, इस तरह से भी दे देगा, नो सुनर देन, नाइदर और, इस तरह से आता है आपको। बहुत सारे कंजक्शन है फेमस, आठ दस गोले हैं, उसको याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पर हमें क्या भरना था, नो सुनर, और नो सुनर आगे क्या लेगा देन, कौन सा देन, तो टी एच ए एन वाला, ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इतना पढ़ने की जरूरी नहीं है और हिंदी जाने की जरूरी नहीं है आपको, सिर्फ कंजक्शन में का जो रूल है उसको ध्यान रखिएगा, खुद से बना ली आप कर पाइएगा, आपको काफ़ी आसान लगेगा, इतना हिंदी करने की जरूरी नहीं पड़ेगा। चलिए सात नंबर देखिए, the prizes were dash away by the mayor of the city. जो प्राइज है वह इस शहर के मेयर प्रदान करेंगे, मतलब देंगे, आपको सम्मानित करेंगे। तो यहाँ पर गिव गिविंग तो मतलब देना का ही सेंस दे रहा है। अब कौन सा टेंस लगेगा उसके अनुसार आप देखते हैं, पास्ट है तो पास्ट है तो गिव्स कभी नहीं होगा, गिविंग भी कभी नहीं होगा, तो होगा क्या, तो होगा यहाँ पर गिवन। ठीक है, the prizes were given away by the mayor of city. बहुत लोग गिविंग मार देगा क्योंकि वेयर है उसके बाद I N G होता है, तो वहाँ गलती करिएगा आप, यहाँ पर गिवन होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इंग्लिश में यही तो है, छोटी छोटी बात को ध्यान रखिएगा, खुद से कर पाइएगा। चलिए आठ number, identify the incorrect part, they left their languages at the railway station. यहाँ एरर चूज करना है। अब यहाँ देखिए, यहाँ क्या दिया है, पास्ट दिया है, लेफ्ट देयर, यहाँ को क्या कर दिया है आपको प्लूरल बना दिया। और प्लूरल प्रेजेंट में लगता है तो यहीं पर गलती कर दिया। लैंग्वेजेस जो लिखा है ये में से ए एस ई एस जो है प्लूरल हटा दीजिए, सिंगुलर में लिखिए, आपका सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। लैंग्वेजेस नहीं होगा, लैंग्वेज सिर्फ होगा। ऑप्शन नंबर बी आठ का आंसर।
चलिए नौ नंबर देखिए तो identify the meaning of the given idiom में फिर मतलब मुहावरा आपको बताना है। ये काफ़ी फेमस है, टू स्मेल अ रेट, कई बार एग्जाम में आ चुका है, कितने भी एग्जाम में आया है। इसका हिंदी होता है टू स्मेल अ रेट का होता है मतलब संदेह होना, किसी के ऊपर संदेह हो गया मतलब टू स्मेल अ रेट हो गया कि मतलब हाँ लगता है कोई गलत काम कर रहा है, इस तरह का ना होता है, शक नहीं होता, शक पैदा, तो उसको मुहावरा में इस तरह से बोल सकते हैं आप, टू स्मेल अ रेट इंग्लिश में। तो इसका क्या होगा आपका, देख सकते हैं आप ऑप्शन नंबर बी को पढ़ सकते हैं, टू सस्पेक्ट अ ट्रिक और डिसिटी, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। मतलब सस्पेक्ट मतलब जानते हैं ना कि शक करना या संदेह करना, वही हिंदी दे रहा है आपको, तो आप आसानी से मार सकते हैं अगर हिंदी आपको पता होगा। टू स्मेल अ रेट का आइडिया तो क्या होता है, संदेह करना, मतलब टू सस्पेक्ट अ ट्रिक और डिसेंटी, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। चलिए दस नंबर क्वेश्चन देखिए। दस नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, Ravi had to drop his plan of going to Phoenix as he had certain dash to meet during that period. तो क्या होगा इसका आंसर, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सबका हिंदी बता दूंगा, कमी कमिटमेंट्स मतलब वादा करना, ठीक है, कमिटमेंट्स मतलब वादा करना। क्या, Ravi had to drop his plan of going to Phoenix, मतलब रवि जो है ड्रॉप करने के लिए going to Phoenix as he had certain, ये निश्चित है कि वह वादा किया है, वो आएगा ही समय पर, पीरियड मतलब अवधि हो गया, समय पर आएगा। तो कमिटमेंट्स मतलब वादा करना, कमिटमेंट्स सर्टेन कमिटमेंट्स मतलब निश्चित वादा है, उस तरह का हिंदी आपका बनेगा। तो कमिटमेंट्स का क्या हो जाएगा हिंदी आपका, वादा करना। और सबका हिंदी देख सकते हैं। ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन मतलब टिप्पणियाँ करना, ठीक, ऑब्जर्वेशन मतलब टिप्पणियाँ करना। ऑर्गेन्स, ऑर्गेन्स का होता है आपका अनिवार्यता। प्रिपरेशन मतलब तैयारी ना, तो कि प्रिपेयर मैं हो रहा हूँ मतलब तैयार हो रहा हूँ। ऑब्जर्वेशन का एक और हिंदी हो सकता है कि किसी के बारे में जानकारी करना, ऑब्जर्व कर रहा हूँ मतलब उसके बारे में जानने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए ग्यारह नंबर देखिए, identity the synonym of given words. Pure मतलब क्या होता है, यह है आपका साइनो बताना है। प्योर, प्योर का होता है मतलब शुद्ध, प्योर सोना है एकदम, सोनार लो ना बोलता है, प्योर सोना का बना बनाया हूँ चौबीस कैरेट का। हालांकि चौबीस कैरेट का सोना बनता नहीं है हार्ड, और वो बाईस कैरेट का ही होता है, उसमें कुछ मिलाकर, क्योंकि हार्ड अगर चौबीस रहेगा तो हार्ड नहीं होगा, वो टूट कर गिर जाएगा।
तो यह प्योर ध्यान से रख सकते हैं, इसका हिंदी शुद्ध। अब इसको क्या बनाना है आपको, साइनो। साइनो पर देखिए यहाँ पर इम्प्योर, अगर अंटो पूछता तो इम्प्योर आपका हो जाता है। इम्प्योर का क्या हुआ, अशुद्ध। लेकिन क्या बताना है आपको, साइनो। तो क्लीन, क्लीन मतलब क्या होता है, साफ, साफ सुथरा या शुद्ध भी बोल सकते हैं, क्लीन। तो ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा साइनो। और सब हिंदी इम्प्योर का जानिए गए अशुद्ध, करेक्ट मतलब सही और डर्टी मतलब गंदा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बारह नंबर पढ़िए। ये पहले जान लीजिए क्या है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, क्या है अब देख लीजिए, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन मतलब बड़ा वर्ड को एक वर्ड में कैसे बोलेंगे, मतलब बड़े शब्द को छोटे शब्द में कैसे बोलेंगे। देखिए, a man having no hair on the scalp, पहले इसका हिंदी जानिए। इसका हिंदी होगा स्कैल्प मतलब जिसके सर पर बाल न हो। A man having no hair, no hair on the scalp मतलब सर हो जाएगा आपका हेड, जो ऊपरी तालू ना होता है तालू, उस पर जिसका मतलब वैसा व्यक्ति जिसके सर पर बाल ना हो उसे क्या बोलते हैं, तो उसे बोलते हैं bald. Option number D, bald मतलब होता है गंजा, ठीक, bald B L A N D, bald मतलब होता है गंजा, ठीक है। तो आंसर आपका डी हो जाएगा। और सब हिंदी देख लीजिए, आपका हिंदी नेक्स्ट का देखिएगा, नेक्स्ट, नेक्स्ट का होता है अंकित, और इसका देखिएगा प्रोप्रिंट मतलब होता है चित्र, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका कमेंट करके बताइए हिंदी, मैं सबका हिंदी नहीं बताऊंगा, अब आप लोग को भी कुछ काम दूंगा। तो ऑप्शन नंबर ए का हिंदी खुद मुझे कमेंट करके बताइए आप लोग। चलिए तेरह नंबर, the act और प्रैक्टिस ऑफ वॉकिंग इन स्लीप, तो क्या होगा इसका आंसर। तो पहले इसका हिंदी जानिए, द एक्ट ऑफ और practice of walking in sleep मतलब नींद में चलने का प्रैक्टिस, इसका हिंदी क्या होगा, नींद में चलने का अभ्यास करना। तो उसका क्या होगा आपका, वो एक वर्ड में क्या बोल सकते हैं उसे, तो वो आप बोल सकते हैं आप ऑप्शन नंबर ए सेमनो सेम सोमनोबुलिज्म, सेमनोबुलिज्म बोल सकते हैं। इसका भी हिंदी होता है आपका नींद में चलना, ठीक है। चलिए फॉल्ट मतलब गलती, आगे बढ़ते हैं। मैं इन दोनों का हिंदी मैं नहीं, नहीं देखा हूँ, तो चलिए चलता हूँ। अब गलती मैं हिंदी थोड़े बता दूँ, क्योंकि गलती रट लीजिएगा आप लोग, आगे आएगा तो गड़बड़ होगा, तो उसे सर्च कर लीजिएगा आप लोग उसका हिंदी। चलिए चौदह number, it is dash unit of measurement. तो यहाँ पर आपको क्या भरना है, आर्टिकल भरना है। अब आर्टिकल का रूल जानते होंगे तो क्या लिखा है, यूनिट। अब फटाक दे आप देखिएगा कि इसके पहले क्या है, वॉवेल, क्या मार दीजिएगा, ए एन, जो गलती कर दीजिएगा। पहले यूनिट को पढ़िएगा तो किस तरह आएगा, पहले यूनिट मतलब य, अब य तो स्वर व्यंजन है नहीं, तो इसलिए यह व्यंजन है, व्यंजन वर्ण है। अब व्यंजन वर्ण से जो शुरुआत होता है उच्चारण, तो उसके साथ क्या लगाते हैं, ए लगाते हैं।
तो इट इज़ ए होगा। अब इज़ इज़ तो लगा नहीं सकते, इट इज़ लगा है फिर से इज लगाइएगा, ये तो होगा नहीं। अब द भी नहीं लगा सकते क्योंकि यह फिक्स नहीं है और अद्वितीय नहीं है यूनिट कोई, तो आपको क्या लगाना है, ऑप्शन नंबर बी ही लगाइएगा, ए। अब ए कैसे लगाना है आपको मैं बता दिया, नहीं है पता तो आप फिर से पढ़ लीजिए आर्टिकल, ठीक है। आर्टिकल कहता है ना कि उच्चारण उसका जब अगर स्वर्ण वर्ण से होगा तो एन लगाइएगा, व्यंजन वर्ण से उच्चारण होगा तो ए लगाइएगा। तो यूनिट को पढ़िएगा तो य से शुरू हो रहा है, अब य व्यंजन वर्ण है इसीलिए आपको ए लगाइएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा, it is a unit of measurement, ठीक है। चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, ये आपको ऑन्टो बताने को बोल रहा है। कॉम्प्लिएंट, कॉम्प्लिएंट, तो कॉम्प्लिएंट का क्या हो जाएगा आपका, पहले इसका ऑन्टो बताना है। तो कॉम्प्लिएंट का हिंदी होता है मतलब किसी का बुराई करना, ठीक है। कंप्लेन ना होता है, कंप्लेन कर रहा हूँ मतलब किसी का शिकायत कर रहे हैं आप, शिकायत कर रहे हैं या बुराई कर रहे हैं। तो आपको क्या सूच चूज करना है, इसके जस्ट अपोजिट वाला, मतलब जो खूब सराहना करे या किसी का खूब बारे में बड़ाई करे उस तरह का। तो ऑप्शन नंबर डी पढ़िएगा, एप्रिसिएटिव, मतलब एप्रिसिएटिव किसी को ना कहते एप्रिसिएट, आई अप्रिसिएट यू मतलब मैं आपका सम्मान करता हूँ, मतलब सराहना करता हूँ। तो इसका हिंदी होता है सराहना या बड़ाई करना, हिंदी होता है एप्रिसिएटिव का। अब और सबका हिंदी जान लीजिए। एडेमेंट, तो एडमेंट का हिंदी होता है अडिंग, अडिग मतलब ना कोई अड़ियल है, अड़ जाता है कोनो बात पर तो अडिंग है एकदम, हिल हिलेगा नहीं, जो कह दिया वो कह दिया, अडिंग है अपने बातों पर। अब डिफेक्टिव का हिंदी हो गया दोषपूर्ण, मतलब कोनो डिफेक्ट है इसमें ना बोलते हैं कि डिफेक्टिव आदमी है, मतलब दोषपूर्ण आदमी है। अब एलिमेंट्री, इसको ध्यान में रखिएगा हिंदी, एलिमेंट्री का हिंदी होता है प्रारंभिक, बहुत लोग घबराता है, इसका हिंदी होता है प्रारंभिक, एलिमेंट्री मतलब प्रारंभिक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसको छोट कर दूँ, चलिए छोटा नहीं हो रहा है, चलिए ठीक है। सोलह नंबर पढ़िए, आइडेंटिफाई द करेक्ट प्रीपोजिशन, सही प्रीपोजिशन चूज करिए, यहाँ डालिए। तो आई शैल प्रोसीड, देखिए प्रोसीड लेता है डैश हिम। अब यहाँ पर चैलेंज वाला बात हो रहा है, मतलब किसी से विरोधाभास उत्पन्न हो रहा है प्रोसीड, तो इसका क्या होगा, विरोधाभास इसमें क्या दिख रहा है, एगेंस्ट दिख रहा है ना आपको, तो क्या भरिएगा यहाँ पर, एगेंस्ट आपका आंसर हो जाएगा। तो I shall proceed against him, मैं उसके खिलाफ में प्रोसीड कर रहा हूँ, मतलब कुछ षड्यंत्र कर रहा हूँ। प्रोसीड मतलब तो ऐसे होता है आपका, प्रोसीड मतलब जारी करना, लेकिन यहाँ पर सिचुएशन के अनुसार हिंदी बदलेगा। तो I shall proceed against him, option number A आपका आंसर हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर पढ़िए तो सत्रह नंबर में क्या चूज द करेक्ट वर्ड, मतलब करेक्ट आपको चूज करना है। तीन को गलती है, एगो सही है। और मेडिसिन दिया है और आप लोग मेडिकल का ही तैयारी कर रहे हैं, अब मेडिसिन का ही मीनिंग नहीं पता होगा तो ये तो बहुत गलत बात होगा। तो बताइए, तो ये मुझे कमेंट करके बताइए आप, ये क्वेश्चन मैं छोड़ दे रहा हूँ, मुझे कमेंट करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि तैयारी कर रहे हैं मेडिकल का और मेडिसिन का ही स्पेलिंग नहीं याद होगा तो कैसे काम चलेगा। तो मुझे कमेंट करके जो बताएगा उसको अगले वीडियो में उसका मैं नाम लूँगा कि हाँ ये बच्चा ने कमेंट किया है। तो ये होमवर्क हुआ आपका डब्ल्यू एच, इसको मैं शुरू में ही पहले कटिंग करके डाल दूंगा, बहुत लड़का नहीं देखता है अंत तक, तो इसीलिए। तो ये रहा आपका होमवर्क। तो वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक कर, लाइक किया करिए, शेयर करिए, अपने दोस्तों के पास बताइए कि ये, ये आपका पढ़ाई हो रहा है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching my video.